हेलो फндर वेल्कम टू माल चैनल तो फ्रेंट्सार्ट मैं आपके साथ सेहर करूँगी बुंदी के लड़ बनानी की रेश्पी और ये रेश भी हम बनाएंगे बिना बेसन के और बिना ही जारे के तो इसको बनाने बहुत ही इजी है और ये बहुत ही टेस्टी लगते हैं बूंदी के लड़ू लगबाग सबको बहुत पसंद होते हैं और इनको बनाना भी easy है अगर आपके घर में बेसन नहीं है तो अब भी आप इनको easily घर पर बड़े आसानी से बना सकते हैं तो चलिए फिर बनाना स्टार्ट करते हैं और अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक किजिए कमेंट किजिए और इसको फैमिली और फ्रेंड में सेयर जरूर की सिएगा तो लड्डू बनाने के लिए यहां मैंने ली हुई है एक कटोरी जने की दाल और इसको हम 5-6 गंटे के लिए सोक कर देंगे अगर आपके पास टाइम हो तो आप इसको फूरी रात के लिए भी सोक कर सकते हैं तो यहां पर देखी मैंने इसको सोक करके रख दिया था और मैंने इसको नाइट में सोक किया था अब हम इसका सारा पानी ड्रेन आउट कर देंगे इस तरह से किसी चलनी में डाल के। इसको पांच मिनट के लिए छोड़ देंगे जिस से कि इसका सारा पाणी निकल जाएगा। और अब हम इसको करेंगे ग्राइड। तो कि यहां पर मैंने देखिए सारी डाल अपनी पीस ली ई और हम इसको इस तरह से मिक्स कर लेंगे, इसमें हमें किसी भी चीज को मिक्स करने की कोई जरूरत नहीं है यहाँ पेदर मैंने एक लाई चड़ा दी थी, उसमें गरम कर लिया है तेल और हम अपने इस दाल से इस तरह से थोड़ा सा चप्टा सब हमें बिल्कुल पकोड़े नहीं बनाने हैं क्योंकि फिर वह अंदर से सॉफ्ट रह जाएंगे तो हमें इस तरह से थोड़ा सा चिप्टा करके इसको मठ्री टाइब ने बना लेना है और फ्लेम को हमें बिल्कुल लो रखना है इस तरह से हमें लो फ्लेम पर करीब गोल्डन ब्राउन होने तक शेक लेंगे और इनको शेकने में मुझे करीब 10 से 12 मिनट का टाइम लगा है हमें बिल्कुल इनको क्रिश्पी सेकना है तो यह देखिए यहाँ पर हमारी सीख चुकी है हमें इनको लो फ्लेम पर ही सेकेंगे इस तरह से हम अपनी सभी बाकी मठ्रियों को भी बना लेंगे तो देखिये यहाँ पर मैंने सारी मठ्रियां तल ली है अब इनको पूरी तरह से ठंडा होने देंगे तो इनको इसी प्लेट में इसी तरह से रखा हुआ छोड़ देंगे जिससे कि यह पूरी तरह से ठंडी हो जाए तो यहां देखे, यह हमारी ठंडी हो चुकी है, अब हम इनको इस तरह से पीसो में तोड़ लेंगे देखे, पूरी मठरी हमारी अंदर तक बिलकुल कृष्पी है देखे, यहां पर हमारी मठरी असे तोड़ चुकी, अब हम इनको करेंगे ग्राइड और हम इनको पल्स वाले मोड पर ग्राइंड करेंगे पल्स वाले मोड पर हमें इन्हें दो-तीन मिनट के लिए ग्राइंड करना है जिससे कि देखिए हमारे बूंदी तयार हो चुकी है अब हम इसका मेजर्मेंट करते हैं और यहां मैने वही एक कटोरी कोई सेट कर लेंगे उसी से हम अपना पूरा मेजर्मेंट करेंगे तो एक कटोरी से थोड़ी सी ज्यादा चीनी यूझस की हुई है एक कटोरी और एक वन फोर्ट कटोरी चीनी इसमें हम डालेंगे हाफ कटोरी पानी और इसका हमें सीरप तियार करना है पानी हम थोड़ा सा ही डालेंगे क्योंकि जितना पानी डालेंगे फिर हम उसे पकानने में उतना ही टाइम लगेगा तो यहां पर हम पानी का यूज थोड़ा सा ही करेंगे देखिए सीरफ हमारा तयार हो चुकी है जासनी अब हम इसमें एड़ करेंगे आदा चमच इलाची पाउडर इलाची पाउडर से इसका फ्लिवर बहुत अच्छा आता है और इसमें हम थोड़ा सा रेड़ वाला फोट कलर का यूज कर रहे हैं जिससे कि हमारे लड़ों में कलर आ जाए अब हम इसमें अपनी बूंदी बना के रखी थी इनको हम डाल लेंगे और इसको अच्छे से मिक्स करते हुए इसी में दो से तीन मिनट के लिए पकने देंगे कलर मुझे यहां थोड़ा सा कम लग रहा था तो मैंने थोड़ा सा कलर पारेट किया है अब हम फ्लेम को बंद कर देंगे और इनको ठंडा होने देंगे उसके बाद हम इसमें एड़ करेंगे दो चम्मच करीब गी इससे कि लड़ों में मारे एक बहुत अच्छी सी साइनिंग आएगी और जब यह ठंडा हो जाए तोड़ा सा हलका सा गुलगुना रहने चाहिए उसके बाद हम अपने लड़ों को बना लेंगे तो हाँ इस तरह से हम इनको गोल-गोल करते हुए अपने लड़ों कना लेंगे और इस मेथ़ट से आप लड़ों बनाएंगे तो कोई भी आपकई नहीं जान पाएगा कि यह लड़ों बेना साय बूनदी और अगर आपको मेरी रेश्टी पसंद आई हो तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंड कीजिए और चैनल पर नहीं हूँ तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और आप चाहे तो इनको चान्दी के वरक से या इस तरह से ड्राइफूट से गार्निस कर सकते हैं तो यहां मैं आपको एक लड़ो दोड़ के दिखाती हूँ, यह कितना सॉफ्ट बना हुआ है यह देखिए अंदर से विलकुल थैंक यू फर वाचिंग तो चलिए फिर आप मिलते हैं आपसे एक नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए गुडबाई